प्यारे बच्चों, गुर्मानी, क्लाश, खाष्ट, शिकर्ण, सब्जेल, हिंदी, प्यारे बच्चों इसके पालें, हम सब हिंदी में, हिंदी बने माला, श्वर्वन, ब्यांजन, और श्वर्की मात्रा, बारा खड़ी, यानि कि कक्का किकी, और इनसे बने वाले शब्द गोष्ट के विशय में पढ़ चुके हैं, आज हम सब भासा यूं ब्याकरण, यानि कि लैंग्वज और ग्रामर के विशय में पढ़ें हैं, तो भासा में, शक्षे पहले भासा कि इंग्लिश में लैंग्वज करते हैं, देखें हम निका गया हैं भासा, लैंग्वज, यानि कि भासा की पईगाशा, इसे इंग्लिश में डिप्नीशन करते हैं, आप सब छोटे बच्चे हैं, थर्ड, फोर्ट, फिफ्ट में बिस्तार से पढ़ा जा चुका है, आपको भासा की परिवासा और ग्याकरण की परिवासा लिखा दे रहे हैं, और आपको बिस्तार से पढ़ना हो तो, थर्ड, फोर्ट, फिफ्ट में लिखाया पढ़ा गया है, वीडियो के मार्जम से, आप उशे देख सकते हैं, तो प्यारवच्चू देखते हैं, परिवासा भासा और शाधन है, जिसके द्वारा हम अपनी मन के भाव और विचारों को दूसरों के सामने प्रकट करते हैं, तखा दूसरों के भाव और विचारों को स्वई समझते हैं, भासा कहलाती है, प्यारे बच्चों, इसे समझने की कोशिश करते हैं, भासा वह साधन है, जिसके द्वारा हम अपनी मन की भाव और विचारों को दूसरों की सामने प्रकट करते हैं, तथा दूसरों की मन की भाव और विचारों को स्वई समझते हैं, भासा कहलाती है, तो भासा के रूप देखते हैं, भासा के रूप या इसे कर सकते हैं, भासा के प्रकार, काल्स आफ लंग्वेज, इसमें करते हैं, सभी भासाओं के तीन रूप होते हैं, चाहिए हिंदी हो संस्कित रूप के जिवे, सभी भासाओं के तीन रूप होते हैं, भाला है मौफिक भासा, जिसे हम जब मुक्षि बोल करके, या का सकते हैं काथित भासा, भाला है मौफिक या काथित भासा, दूसरा है, लिक्षित भासा और तीसरा है सभासा, मौफिक भासा को जो हम मुक्षे बोल कर या मुक्षे कह करके, अपने भाव और विशार को जिसने तो कौशाते हैं, उसे मौफिक या का सिर्वासा करते हैं, लिक्षित भासा में जैसे विद्यावे में आवकास पत्रों लिख करके, बहींचते में शुटी के लिए, प्राक्ष्णापक ये लिक्षित भासा में होती है, पुल्या होता है, और स्यंकिति भासा जैसे हम हाथ से या गर्दन सर से या आँखों के इशारों से किसी को इशारा करते हैं, इसे करते हैं स्यंकिति भासा, तो प्यारे बच्चों सभी भासाओं के तीन रूप होते हैं जैसा कि यहां दिखागरा है मौखी लिपिक और शांखेती भासा तो प्लाश फास्ट और स्टर्णमी आप सकती जी इतना ही बहुत है अब देखते हैं यह व्यात्रा यानि कि इन सुष्टिकाते हैं ग्रामा परिगासा है ब्याकरण की परिगासा देखते हैं और भासा की परिगासा कि इसे कौपी पर नोट कर लेंगे कौपी पर नोट कर लेंगे नोट करके याद कर लेंगे ब्याकरण की परिगासा यानि की डिफिनिशन इंगिस में कहते हैं ब्याकरण वह शास्त्र है जो हमें कीशी भासा को सुद्ध सुद्ध पढ़ने दिखने दथा बोलने के नियमों का ज्यान कराता है उसे ज्यान कराता है ज्यान बच्छों इसे ज्यान से समझने की कोशिस करें जो हमें कीशी भासा को सुद्ध पढ़ने लिखने दथा बोलने की नियमों का ज्यान कराता है उसे ज्यान कराता है आप सब भासा की परिधासा और व्यादरण की परिधासा कोई पर नौट कर लेंगे याद कर लेंगे आगे से आपको व्यादरण में शब्द बिलों कुछ प्रियाज बाची शब्द एक शब्द के लिए अन्यक शब्द लिखाया जाएगे आज के लिए थाज